है एवरिवन चलिए आज बनाते हैं ड्राइफूट लट्टू जिसमें मैंने बादाम, काजू, पिस्ता, अक्रोड और मिक्स वाला ये मैंने मगजबीच और खसकस अलग से लिया है और मगजबीच देखे आप से पोपी सिट सब इसमें है और ये वाला एक अलग से बॉक्स सारे ड्राइफूट को मैं फ्राइप करों में देशी गील को मैं अप ड्राइफूट ड्ली हो मैं अब ट्राइफूट डाल किसे पहले बदाम डाली हो बदाम को अच्छा सा है देशी में भूणलेंगे और बहुत ही हल्दी ये लड्डू है आप इस झढड बे जरूद के एक तंड के लिए इस तरह की लड्डू बना के आप एक लड्डू आप दिन भर में अगर आप खाएंगे तो बहुत ही फायदा मिलेगा आपको जो भी तरण से प्रॉब्लम है या कुछ तकलीफ है या ताकत के लिए भी बहुत ही बहुत अच्छा लगेगा इस तरह की लड् अब अपने पसंद का सभी ड्राइफूट डाल सकते हैं देखिए सबको मैं फ्राइकर के निकाल ले रही हूं अब मैं जो मिक्स वला बॉक्स लेती जिसमें पोपी सीट्स वगेरा मगज बीच सब अलसी भी थी इसमें इसमें मैं खरबुजे के बीच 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 है इसमें इसे मैं अच्छा सब भून लोगी ऐसे एक बॉक्स मिलता है आप चाहे तो मिक्स वला भी लेकर डाल सकते हैं इसमें मैं भी खसकस डाली हूँ कई फादे हैं ठंड में आपको तो पता ही होका जितने मैंने ड्राइफूट पकर लिए सब अलग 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 फायदे हैं इसलिए मैं इतने सारे ड्राइफूट ली हूँ देखो सबको मैं फ्राइब करके निकाल दी हूँ अच्छा सब थोड़ा ठंडा कर लेंगे अब मैं कडाई ले रही हूँ कडाई में मैं गी ले हूँ जिसमें हम आटा भूनेंगे यहों काटा देख सकते हैं मैंने दो कटोडी आटा लिया है इसमें आप कॉंटेटी कम जादा कर सकते हैं इसे low to medium flame करते वे से अच्छा सा भून लेंगे अच्छी तरह से भून लेंगे आप घी आप बढ़ा सकते हैं अगर आपको ज्यादा घी खाना पसंद है तो आप इसमें और घी भी आट कर सकते हैं देख सकते हैं अच्छा सा यह ब्राउन हो चुका है आटा इतने अच्छा इसे भून के इसे मैं ठंडा करने के लिए रख दूंगे तब तक सौंदा संदा सा खुसबू आजा तब तक इसे भूनना है अब यह जो ड्राइज फूट हम लोगों ने भी में फ्राई करके रखे तो ओ भी ठंडा हो चुका है आप उसे ग्रैंड करेंगे हल्का दरदरा करके से ग्रैंड करेंगे ением है दो-भी तीन बाहर इसे बंचालो बंचालो करके मैंने इसे पीसले तर् farmers की में जो खाते से मुमिझे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे कि अब देख सकते बिल्कुल बारीक मैंने नहीं किया है ड्राइफूट्स को ताकि खाने में मुमी थोड़ा सा भी आए तो अच्छा लगेगा अब सारे ड्राइफूट्स को मैं अब धुनावे आटा मिक्स कर ले रही हूं देखिए मगज भी खसकस के पाउडर है इसे भी हलका सा दर्दरा ही पीसा है बहुत बारीक नहीं रखा है इसे भी आटे में मिक्स कर देंगे सबहे ड्राइफूट को इसमें आटे मिक्स करके इस अच्छा सा मिक्स करूंगी बहुत ही सिंपल ही बहुत ही टेस्टी है बहुत ही हल्दी ये रेसिपी है अब मैजरेमट इसी तरह रग के बनाईए कि अगर आपको इस्टेज में गूड डालना है तो गूड डाल सकते हैं पर मैंने इसमें डाला है शक्कर का भूरा मैंने इसमें एड़ किया है अब मैं इसमें देखिए सुखा नारिया आपको सुखा नारियों कद्दू कस भी कर सकते हैं मिक्सी में ग्रैंड भी कर सकते हैं मैंसे मिक्सी में ग्रैंड करोंगी इसे भी मैंने अच्छा से ग्राइड कर लिया है और इसे अच्छा से मिक्स कर लिए इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा मैंने इसमें एलाइची पॉटर वगर कुछ भी आड़ने ही किया है अब देखिए मैं एक कप सक्कर का भूरा डाल रही हूं जो भूरा आता है ज फोड़ा सा हलका से गरम है कि यह अच्छा से लड़ू बन सके बिल्कुल ठंडा में नहीं बनाना है अच्छा से बंद देगा निए आपको ど भाइस-ध सारा घी बहुत ही सिंपल रेसिपी मेजरिमेट आप इसी तरह से रखेगा और बहुत ही हल्दी है अब बच्चों को भी दे सकते हैं बहुत बड़ा लड्डू ने छोटा मीडियम साइज का लड्डू आप बच्चों को सुभा मॉर्निंग में दे दीजे या शाम को दूद के साथ दे कि सभी ये लड्डू को मैं अच्छा से बना लूँगी आप अराम से इसे खराब होने का कोई डरने अप कितने दिन पी से एटेट बॉक्स में रखके आप इसे एंजॉय कर सकते हैं पस यह है कि ज्यादा नहीं खाना है इसे दो तीन चार ऐसा नहीं खाने तो बहुत हीट क करता है तो बिल्कुल आपको नुपसान भी पहुंचा सकता है आप एक लड्डू खा सकते ही मीडियम वाला इसे आप एक बॉक्स में डाल सकते हैं देखिए सभी लड्डू बंद चुके हैं आप ऐसे करके एक जार में रखके रख सकते हैं देखिए मैंना इसे एक एट बॉक्स में डाल दिया यह लड्डू बहुत सारे बने हैं मैं थोड़ा से इसमें डाल के दिखा रहूं आप ऐसे ही डाल के अभी से रख सकते हैं देखिए मैं आपको तोड़के भी दिखाओंगी देखिए बंधा भी कितने अच्छी तरीके स देख सकते हैं अंदर पूरा ड्राइफूट और बहुत ही टेस्ट है आप जान सकते हैं कितने सारे चीज़ डालने के बाद कि टेस्ट में कितना अच्छा इसका फ्लिवर आएगा और हेल्दी तो है है अचलिए अगर मेरे रेसीपी अच्छी लगी इसी मेजरमेंट से बना के ट्राइए किजिएगा आगे मैं और कोई अच्छी से रेसीपी के साथ आप लोगों से फिर मिलती हूं थैंक यू टेक क्यर बाइबाई